आज हम बचे हुए चावल से बहुत ही जल्दी, बहुत ही फटाफट बिल्कुल Restaurant Style Fried Rice बनाएंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। चलिए शुरू करते हैं। ये है मेरे बचे हुए चावल जो कि कल रात का बच गया था, थोड़ा ज़्यादा ही बच गया था, तो आज इसका मैं fried rice बनाने वाली हूँ। इसके लिए मैं लूँगी एक लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई से क्या होता है कि बिल्कुल चाइनीज़ धुएंदार वाला फ्लेवर आता है, स्मोकी फ्लेवर आता है, तो इसलिए मैं यही कढ़ाई इस्तेमाल करने वाली हूँ। और यहाँ देखिए क्या क्या रखा हुआ है। हाफ कप जितना बीन, हाफ कप जितना capsicum, हाफ कप जितना मटर, हाफ कप जितना पत्ता गोभी, हाफ कप जितना गाजर और एक मीडियम साइज़ का प्याज काट के रखा। और यहाँ अपने स्वाद के हिसाब से हरी मिर्च काट के रखा है। चलिए चूल्हे पर कढ़ाई बिठाया है और कढ़ाई को बहुत ही ज़्यादा गर्म कर लिया। अभी मैं तेल डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं कि तेल में से धुआं निकल रहा है। अभी इस धुएंदार कढ़ाई में डाल दूंगी मैं मटर। ये कच्चे मटर है, हरे मटर। ये बहुत ही छिड़कते हैं तो इसलिए मैं थोड़ा सा ढक दूंगी इसको, ताकि ये फूट फूट कर हमारे ऊपर ना छिड़के। ऐसे ढक ढक कर नीचे से चलाती रहूँगी मैं और इसको भून लूँगी। ये कच्चे मटर है इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा भूनने की ज़रूरत है। तो अगर आप उबले हुए मटर के इस्तेमाल कर रहे हैं तो इतना भूनने की ज़रूरत नहीं है। चलिए एक से डेढ़ मिनट में हो जाएगा। हमारा मटर भुनकर तैयार हो चुका है। अभी हम बाकी के वेजीज भी इसमें ऐड कर देंगे। बीन्स ऐड कर दिया, पत्ता गोभी ये भी हम डाल देंगे। बीन और पत्ता गोभी को एक साथ मिला के थोड़ी देर के लिए चला लेंगे, लगभग वो तीस चालीस सेकंड के लिए चला लेंगे। और इसके बाद हम डाल देंगे ये capsicum, क्योंकि capsicum को हमें बिल्कुल भी ज़्यादा भुनना नहीं है। और ये डाल दे रही हूँ मैं गाजर। चला लेते हैं, थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं। इसके साथ साथ हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। मैंने जब चावल बनाया था तो उसमें भी मैंने नमक डाला है, तो उसके हिसाब से मैं नमक डाल रही हूँ। आप अगर बिना नमक के बनाते हैं तो उसके हिसाब से डालिए। नमक डाल के थोड़ी देर के लिए चला लेते हैं। देखिए सब्जी थोड़ा सा पक चुके हैं और सब्जी को हमें ज़्यादा बिल्कुल भी पकाना नहीं है, थोड़ा खड़ा खड़ा ही रखना है। अभी इस स्टेज पर हम डाल देंगे ये प्याज और स्वाद अनुसार हरी मिर्च कटी हुई, मिला लेंगे। कुल मिला के हमें सब्जी को दो मिनट तक भुनना है, दो से ढाई मिनट तक, इससे ज़्यादा नहीं। अभी यहाँ पर मैं डाल दूँगी एक टेबल चम्मच dark soy sauce. अगर आप लाइट soy sauce यूज़ करते हैं तो दो टेबल चम्मच कीजिएगा। एक टेबल चम्मच Green chilli sauce, एक टेबल चम्मच red chilli sauce और दो टेबल चम्मच टोमेटो केचप। इसको पहले अच्छे से मिला लेते हैं ताकि सोया सॉस नीचे से जले ना। और अभी मैं डाल दे रही हूँ दो टेबल चम्मच टोमेटो केचप।
अच्छे से मिला लेंगे। सॉस के साथ सब्जियाँ अच्छे से मिल जाने के बाद हम यहाँ पर चावल डाल देंगे। ये देखिए चावल मैं डाल दे रही हूँ। ये मेरा प्रेशर कुकर का बना हुआ चावल है, इसलिए प्रेशर कुकर का चावल जब ठंडा हो जाता है तो वो थोड़ा टाइट हो जाते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर छुड़ा लूँगी। देखिए चावल को अच्छे से खोल देते हैं। पहले ही खोल लेना चाहिए था लेकिन मुझे याद नहीं था, तो यहाँ पर मैं कढ़ाई में ही इसको खोल देती हूँ। चलिए हो चुका है, चावल खिले खिले बन चुके हैं। अभी थोड़ी देर के लिए चलाएंगे। अब प्रोसेस हमारा ख़त्म हो चुका है। अभी थोड़ी देर के लिए चलाना है, बस 20-30 सेकंड के लिए। और सारा एक साथ घुल मिल गया है और हमारा fried rice बनकर बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। अभी हम हीट को ऑफ कर देंगे और चलिए fried rice को सर्व कर लेंगे। देखिए दोस्तों, बचे हुए चावल से हमने कितने फटाफट fried rice बनाए हैं। बिल्कुल 2 से 3 मिनट लगेगा आपको इसको बनाने के लिए। और ये fried rice घर के सबको बहुत पसंद आएगा, मतलब कि बड़े से लेकर छोटे तक सबको पसंद आएगा। आप भी इसी तरह से बचे हुए चावल का fried rice बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। चलिए दोस्तों, आज के लिए यहाँ तक ही। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। Bye bye.